यहाँ आप देख सकते हैं वेज बिरयानी कितनी टेम्पटिंग, कितनी माउथ वॉशिंग लग रही है। बस एक बार मेरे इस तरीके से वेज दम बिरयानी को बना के देखिए फ्रेंड्स, यकीन मानिए आप इसके दीवाने हो जाएंगे। देखने में जितनी टेस्टी लग रही है, खाने में ये उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो आज मैं वेज दम बिरयानी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। हेलो फ्रेंड्स, जोहार आप सभी को मेरा Treats 26 में आप सभी का स्वागत है। मैं शैलजा और लेकर के आई हूँ आज एक बहुत ही यूनिक सी रेसिपी जिसका नाम है वेज दम बिरयानी। आज जो मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये वेजिटेरियंस के लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी है फ्रेंड्स। आप इस वेज दम बिरयानी को घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपको और आपके घर वालों को ये बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बिना किसी देर किए इसे बनाने की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी इंडिया गेट बासमती चावल लिया हुआ है। आपको जो भी बासमती चावल पसंद है फ्रेंड्स, आप इस बिरयानी में उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस चावल को मैं पानी में एक घंटे तक सोख करके रखूँगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने एक डेगची ले ली है, आप कोई भी बर्तन का इस्तेमाल करें और इसे जैसे मैंने बताया एक घंटे तक भिंगा करके रखना है। और यहाँ पर प्लेट में मैंने कुछ सब्जियाँ ली हुई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं प्याज, टमाटर, फूल गोभी, आलू, गाजर, फ्रेंच बीन और मिर्च ली है मैंने। तो फूल गोभी को फ्रेंड्स आप कम से कम पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में डुबा करके रख लें। अगर उसमें किसी भी तरह के कीड़े होंगे या गंदगी होगी तो वो आसानी से निकल जाएगी फ्रेंड्स। तो कम से कम आप फूल गोभी को जैसा मैंने बताया आप गर्म पानी में डुबा के रखें, तभी बिरयानी में इसका इस्तेमाल करें। तो आपको जो भी सब्ज़ी पसंद है फ्रेंड्स आप उसे इस बिरयानी में डाल सकते हैं। यहाँ पर और एक प्लेट में मैंने लिए हुए हैं खड़े गरम मसाले। तो जितनी भी चीज़ें इस वेज दम बिरयानी में मैं डाल रही हूँ सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में लिखी हुई है फ्रेंड्स, आप वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं। यहाँ पर चावल को भिगाते हुए एक घंटे हो चुके हैं फ्रेंड्स और मैंने इसे दो से तीन बार वॉश कर लिया था। अब मैं इसे गैस पे चढ़ा दे रही हूँ और मीडियम फ्लेम पर हम इसे ढक करके पका लेंगे फ्रेंड्स। जब तक चावल पक रहे हैं मैं ले रही हूँ एक प्रेशर कुकर और कुकर में मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पे देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। और तेल के गर्म होने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें खड़े गरम मसाले और मसालों को डालने के बाद मैं इसे एक मिनट तक चला लूँगी। और गरम मसाले के भुनने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक प्याज जिसे मैंने पहले ही काट करके रखा था फ्रेंड्स। और इसे मैं ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करने वाली हूँ क्योंकि हम सारी सब्जियों को प्रेशर कुक करने वाले हैं, तो आप इसे बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन ना करें, हल्का सा सौटे करना है इसे। अब मैं डाल रही हूँ आलू। तो आलू को डालने के बाद मैं इसे करीब एक से दो मिनट तक इसी तरह से चला लूँगी। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें टमाटर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने एक बड़े टमाटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो टमाटर को मिक्सी में पीस के भी इसमें डाल सकते हैं। तो जैसा भी आपको पसंद हो आप उसी तरह से टमाटर को इसमें डालें। तो इसे चलाते हुए लगभग एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें दो चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन को हमें तब तक भूनना है फ्रेंड्स जब तक कि इसमें से स्मेल ना चला जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस बिरयानी में मैंने प्याज और अदरक लहसुन का इस्तेमाल किया है। अगर आपको बिरयानी में अदरक लहसुन और प्याज पसंद नहीं है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी कुछ सूखे मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर और ये भुना हुआ ज़ीरा मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर। तो सारे सूखे मसालों को डालने के बाद फिर से मैं इसे एक से दो मिनट तक चला ले रही हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स, जो सब्जियाँ मैंने प्लेट में काट करके रखी थी, वो सारी सब्जियों को मैं इसमें डाल दूँगी। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ फूल गोभी, उसके बाद गाजर, फ्रेंच बीन और हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली है फ्रेंड्स। अगर आपको बिरयानी में तीखा पसंद नहीं है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। सारी सब्जियों को डालने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच के करीब बिरयानी मसाला, क्योंकि हम लोग वेज दम बिरयानी बना रहे हैं फ्रेंड्स तो बिरयानी मसाला डालना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने एक चम्मच बिरयानी मसाला डाल दिया है। अब सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी और इसे करीब लो टू मीडियम फ्लेम पर मैं पाँच मिनट के लिए और भून लूँगी। और उससे पहले मैं डाल रही हूँ नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी और जैसा मैंने बताया फ्रेंड्स, इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर मैं अच्छी तरह से भून लूँगी और मसालों के साथ सब्जियों को भूनना बहुत ज़रूरी है, तभी जो बिरयानी है वो अच्छी बनेगी। पाँच मिनट होने के बाद मैं डालूँगी इसमें पानी। तो यहाँ पर मैं सिर्फ एक गिलास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ फ्रेंड्स। पानी को डालने के बाद मैं इसमें उबाल आने का वेट करूँगी। उसके बाद इसे प्रेशर कुक कर लेना है फ्रेंड्स और करीब मैं इसे दो सीटी आने तक हाई फ्लेम पर कुक कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें पानी थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो मैं बता रही हूँ कि इसमें पानी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो पहली बार बिरयानी बनाते हैं। अगर आप कम पानी इसमें डाल देंगे तो होगा क्या कि जब आप प्रेशर कुक करेंगे तो सब्जियाँ कुकर में चिपक सकती हैं फ्रेंड्स, इसीलिए सिर्फ मैंने एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। तो अगर आपको पानी इसमें ज़्यादा लगे तो फ्रेंड्स, जब आप प्रेशर कुक कर लें इसे दो सीटी तक, उसके बाद आप इसका ढक्कन खोल करके देखें, अगर पानी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगे तो आप इसे हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पका लें। और सिर्फ दो प्रेशर में सब्जियां जो हैं वो बहुत ज़्यादा गीली नहीं होती है फ्रेंड्स। तो जैसा मैं बता रही हूँ आप उसी तरह से कर लीजिए। यहाँ पर दो सीटी आने तक मैंने सब्जियों को कुक कर लिया। अब मैं इसे दस मिनट तक छोड़ दूँगी। और फ्रेंड्स, आप कुकर का ढक्कन खोल करके देखें, अगर आपको पानी थोड़ा ज़्यादा लगे तो आप इसे हाई फ्लेम पर थोड़ा सा और पका लें। तो तब तक चावल चेक कर लेते हैं। और इसमें मैंने एक चम्मच नमक और रिफाइंड ऑयल डाल दिया था। रिफाइंड ऑयल डालने से चावल बहुत खिले खिले बनते हैं। तो आप नमक और रिफाइंड ऑयल इसे बॉईल करते टाइम ज़रूर से डाल लें फ्रेंड्स। यहाँ चावल को पकाते हुए मुझे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब मैं चावल चेक करके देखती हूँ फ्रेंड्स, और इस चावल को हमें सिर्फ 80 परसेंट तक पकाना है, पूरा कुक नहीं करना है। तो ये चावल चेक कर लेते हैं। ये देखिए, अभी चावल जो है थोड़े से कड़े हैं, वो बिल्कुल पके नहीं हैं। तो इसी टाइम आप फ्लेम ऑफ कर लें और इसे छान के अलग करके रख लें फ्रेंड्स। तो जब भी आप बिरयानी बनाएं आपको चावल कभी भी पूरा कुक नहीं करना है। तो इसे मैं छान लेती हूँ।
अब सब्जियों को चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स। इसे मैंने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। ये देखिए सब्जियाँ कितनी अच्छी तरह से कुक हो गई हैं और मैंने इसे ढक्कन खोल करके पाँच मिनट के लिए और पका लिया था, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस मेथड से बिरयानी बनाएंगे तो एक तो आपकी जो सब्जियां हैं वो बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं होंगी। अगर पानी थोड़ा ज़्यादा भी हो जाता है तो आप इसे ढक्कन खोल करके, जैसा मैंने बताया, हाई फ्लेम पर और पका लें। तो बिल्कुल इस तरह से होनी चाहिए सब्जियां, बहुत गीली नहीं होनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से। और मसाला भी बहुत अच्छी तरह से कुक हुआ है और पानी बिल्कुल भी ज़्यादा इसमें नहीं है। तो जैसा मैंने आपको बताया फ्रेंड्स, आपको उसी तरह से इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए इस वेज दम बिरयानी को बनाना है। बस बात यही है फ्रेंड्स कि इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए और बहुत कम भी नहीं होना चाहिए कि आपकी सब्जियां जलने लगे। मैंने इसे गैस पे चढ़ा दिया फ्रेंड्स। अब बारी हो चुकी है चावल डालने की। तो गर्मा गर्म चावल को मैं इसमें डाल रही हूँ। तो इसी तरह से आप धीरे धीरे करके सारे चावल को सब्जियों के ऊपर फैला लें फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, जब भी आप बिरयानी बनाएं, एक चूल्हे पे आप सब्जियों को पकाएं और एक चूल्हे पे आप चावल बना सकते हैं, तो आपका टाइम भी बचेगा फ्रेंड्स और ये बहुत जल्दी बन भी जाएगी। तो इसी तरह से धीरे धीरे करके सारे चावल को मैं डाल दे रही हूँ। ये देखिए, अब इसे फैला लेना है फ्रेंड्स और आपको इसे बहुत हल्के हाथों से करना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है इसमें। ये देखिए, और चावल बिल्कुल गर्म है और फ्लेम मैंने लो पे रखा हुआ है, फ्लेम ऑफ नहीं किया है फ्रेंड्स। तो ये हो गया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें फूड कलर और मैंने यहाँ पे येलो फूड कलर का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, जिसे मैंने पानी में घोल लिया था। आप यहाँ पे केसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे दूध में थोड़ा सा घोल लीजिए और इसके ऊपर डाल लीजिए। तो फूड कलर के डालने के बाद मैं इसमें कम से कम तीन से चार चम्मच नींबू का रस डाल रही हूँ फ्रेंड्स, या आधा नींबू आप काट के डाल दीजिए, बीजों को मैंने हटा लिया है। तो थोड़ी सी खटाई भी होती है फ्रेंड्स बिरयानी में, इसलिए मैं नींबू डाल रही हूँ। उसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच केवड़ा जल और एक चम्मच गुलाब जल, इससे बिरयानी में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप और भी चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे हरे धनिया की पत्तियाँ, पुदीना की पत्तियाँ, या आप डाल सकते हैं इसमें थोड़ा सा घी। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ कुछ काजू, और काजू को मैंने इस तरह से डाल दिया। आप चाहें तो इसे तेल में थोड़ा सा फ्राई करके भी डाल सकते हैं। तो जो भी आपको पसंद हो आप उसी तरह से डाल लीजिए फ्रेंड्स। अब मैं लास्ट में डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच Garam Masala. सारी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे करना है कुक। तो यहाँ पर मैं कुकर की सीटी को हटा दे रही हूँ। आज मैं थोड़ा सा यूनिक तरीका बता रही हूँ फ्रेंड्स आपको इसे पकाने का। तो कुकर के ढक्कन को मैं बंद कर दे रही हूँ और इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए मैं पका ले रही हूँ। अगर आप लो फ्लेम पर इसे रख रहे हैं तो पाँच मिनट के लिए इसे पका लें। आज मैं जो तरीका शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, इससे चावल बहुत अच्छे बनते हैं, बिरयानी भी बहुत अच्छी बनती है और बिल्कुल खिली खिली बनती है। तो जैसा मैंने बताया, अगर आप इसे लो फ्लेम पर रख रहे हैं तो पाँच मिनट के लिए रखें और अगर आप मीडियम फ्लेम पर रख रहे हैं तो सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए ही रखें। तो यहाँ पर चार मिनट हो चुके हैं, अब मैं सीटी लगा दे रही हूँ इसमें और इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए आप छोड़ दें बिल्कुल। तब तक मैं यहाँ पर एक अलग कढ़ाई में प्याज फ्राई कर ले रही हूँ फ्रेंड्स। और मैंने यहाँ पे बिरयानी में पहले प्याज नहीं डाला है। अगर आप बिरयानी में पहले प्याज डालना चाहते हैं तो आप इसे पहले ही फ्राई करके रख लें।
तो ये लगभग फ्राई हो चुका है फ्रेंड्स और इसे किस तरह से फ्राई करना है, एक और वीडियो मैं इसके ऊपर बनाऊँगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स प्याज को मैंने यहाँ पर रख लिया है। आप इसी तरह से इसे फ्राई करके प्लेट में फैला लें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने प्याज को भी तल लिया है। अब मैंने बिरयानी को पका भी लिया था और इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ भी दिया था। और पंद्रह मिनट के बाद मैं कुकर का ढक्कन खोल करके देखती हूँ। ये देखिए, हमारी वेज दम बिरयानी कितनी परफेक्ट बन करके तैयार हुई है। मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए, एक कांटा चम्मच मैं ले ले रही हूँ या फोक जिसे आप कह सकते हैं। और मैं चावल को दिखाती हूँ फ्रेंड्स कि ये कितना अच्छा बना है और कितना खिला खिला बना है, यहाँ आप देख सकते हैं। बिल्कुल परफेक्ट वेज दम बिरयानी बन के आई है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कि एक एक दाना बिल्कुल अलग है, ये देखिए। और चावल बिल्कुल अच्छी तरह से पक भी गए हैं। और आज की रेसिपी फ्रेंड्स बहुत ही सुपर रेसिपी, आप इसको घर पे ज़रूर ट्राई करें। मैं गारंटी दे रही हूँ आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल ये लग रही है ना जैसे रेस्टोरेंट में मिलती है। इसे देख के कोई कह ही नहीं सकता फ्रेंड्स कि आपने इसे घर में बनाया है। तो जैसा मैंने बताया, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। और मैं कलछी से निकाल करके दिखाती हूँ, ये देखिए, बहुत धीरे से आपको निकालना है। कुकर में सब्जियाँ बिल्कुल भी नहीं चिपकी हैं, ये देख सकते हैं। और बिल्कुल परफेक्ट बिरयानी बन के तैयार हुई है। ऐसा कलर भी कितना अच्छा आया है। अब इसे थोड़ा सा मैं मिक्स कर दे रही हूँ। और जब भी बिरयानी आप निकालें फ्रेंड्स, इसे साइड से ही निकालें और बहुत ज़्यादा प्रेशर लगा के ना निकालें इसे, नहीं तो चावल टूटने लगेंगे। आप धीरे से इसे मिक्स करें। लग रही है ना कितनी परफेक्ट आ रहा है ना बिल्कुल मुंह में पानी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर घर पे बनाएं फ्रेंड्स और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसी लगी। अब चलिए जल्दी से इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इसे दही के साथ खाएं फ्रेंड्स, सैलड के साथ खाएं, बहुत अच्छी लगी ये। तो ये प्लेट में मैंने इसे सर्व कर दिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि एक एक दाना बिल्कुल अलग है, जैसे रेस्टोरेंट में होती है या हम बाहर कभी खाते हैं उसी तरह से ये बिरयानी बनी है। और ये बिल्कुल अच्छी रेसिपी है, बहुत हेल्दी रेसिपी है। अगर आप वेजिटेरियन हैं फ्रेंड्स और बिरयानी खाने के शौकीन हैं तो ये डिश आपके लिए परफेक्ट रहेगी। आप इसे ज़रूर बनाएं और ट्राई करें और अपने घर वालों को भी खिलाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये डिश कैसी लगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा प्याज ऊपर से डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स, जिसे मैंने फ्राई करके रखा था। लग रही है ना कितनी टेम्पटिंग, कितनी यमी। फ्रेंड्स, आपके घर में अगर पार्टी हो या कोई भी स्पेशल ओकेजन हो तो आप इस डिश को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। आपके मेहमानों को भी ये बिरयानी बहुत ही पसंद आएगी। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं। और अगर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे भी ऐसी यमी और डिलिशियस टेस्टी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए bye and thank you for watching.